गाइस आज की इस वीडियो में हम जानेंगे YouTube वीडियोस को Chrome browser से किस प्रकार से अपलोड किया जाता है। साथ में ये भी जानेंगे कि YouTube वीडियोस को अपलोड करने का सही तरीका क्या है, सही मेथड क्या है। ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, चाहे आप एक बिगिनर हो या तो फिर आपको YouTube का बहुत दिनों से एक्सपीरियंस है, फिर भी आपको यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो गाइस चलिए देखते हैं कि किस प्रकार से अपने वीडियोज़ को हम Chrome browser से अपलोड कर पाएंगे YouTube पे। तो उसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पे हम आ जाते हैं Chrome browser एप्लीकेशन में। ठीक है, उसके बाद से यहाँ पे इस एप्लीकेशन में आने के बाद से यहाँ पे आपको ऊपर ही YouTube का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ये जो जैसे ही YouTube वाला जो पेज ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आपको एक एरो देखने को मिलेगा, रेड एरो, या तो फिर यहाँ पे इसके जगह आपको थ्री डॉट भी देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल यहाँ पे एरो देखने को मिल रहा है, इस पे मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद से यहाँ पे फिर से मैं बैक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं थ्री डॉट आ गया। तो यहाँ पे थ्री डॉट दिखे या तो फिर एरो दिखे, उस पर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद से यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा डेस्कटॉप साइट। तो डेस्कटॉप साइट के बगल में आपको यहाँ पे एक बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको चेक मार्क्स लगा देना है। अब ये क्या होगा, डेस्कटॉप साइट में ओपन हो जाएगा ये वाला पेज। देखिए आपको ऊपर प्रोफाइल का आइकन देखने को मिलेगा। ठीक है, अपने फ़ोटो पे क्लिक करना है, प्रोफाइल वाले फ़ोटो पे। यहाँ पे देखिए प्रोफाइल पे मैं क्लिक किया। उसके बाद से यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो। ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन है वो ओपन हो जा रहा है। तो ये तो एक नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जा रहा है। तो सबसे पहले इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका जानते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सही करने के लिए, फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने वाई टी स्टूडियो जो एप्लीकेशन है ना, वाई टी स्टूडियो, इस एप्लीकेशन को कुछ देर के लिए आप ऑन इंस्टॉल कर दीजिएगा। ठीक है, इसे बाद में फिर इंस्टॉल कर लीजिएगा, इंस्टॉल करके दोबारा से यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होने वाला। तो पहले इसे मैं वाई टी स्टूडियो जो एप्लीकेशन है उसे मैंने ऑन इंस्टॉल कर दिया। उसके बाद फिर से हम Chrome browser पे आते हैं और फिर से यहाँ पे यू आई यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद से जो पेज लोड हो ले रहा है तो यहाँ और ये पेज लोड ले चुका है। अब यहाँ पे गाइस नेक्स्ट स्टेप में ये करना है कि यहाँ पे आपको फिर से थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा एड टू होम स्क्रीन। ठीक है, उससे पहले यहाँ पे एक बात और क्लियर कर दूं गाइस कि अगर आपके पास एक से ज़्यादा यूट्यूब चैनल है, ठीक है, और अभी आपका दूसरा ईमेल आईडी खोला हुआ है और इस ईमेल आईडी से आपका यूट्यूब चैनल नहीं है, या तो फिर है भी तो आपको दूसरे वाले यूट्यूब चैनल में वीडियोज़ को अपलोड करना है, इसमें नहीं करना है।
तो उसके लिए अगर आप स्विच लेना चाहते हैं, दूसरे चैनल में स्विच होना चाहते हैं, तो आपको फिर से प्रोफाइल पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे देखिए स्विच अकाउंट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर सिंपली क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपका जितने भी यूट्यूब चैनल होगा, जितने भी ईमेल आईडी होगा, सारा का सारा यहाँ पे दिखाई देगा। तो आप जिसमें स्विच लेना चाहते हैं आप इस तरीके से आप स्विच कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे इसी में वीडियोज़ को अपलोड करना है। ओके, उसके बाद से यहाँ पे देखिए आपको थ्री डॉट देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे देखिए ऐड टू होम स्क्रीन का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से फिर से यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर देना है। अब ऐसे करने से क्या फ़ायदा होगा मैं आपको अभी बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अब आपको होम स्क्रीन वाले, वाले बटन को आपको क्लिक कर देना। जैसे आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे ढेर सारा एप्लीकेशन है, वैसे ही यहाँ पे आपके होम स्क्रीन पे सबसे लास्ट में यहाँ पे एक यूट्यूब का आइकन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे एक बार क्लिक करिएगा तो आप डायरेक्ट Chrome browser में जो यूट्यूब स्टूडियो है उसमें अपने चैनल को डायरेक्ट एक क्लिक में ओपन कर पाएंगे, ठीक है। तो ये एक पहला फ़ायदा है। और दूसरा फ़ायदा ये है कि अभी हमने थोड़ी देर पहले अपने मोबाइल फ़ोन से वाई टी स्टूडियो जो एप्लीकेशन उसे ऑन इंस्टॉल किया था, तो उस एप्लीकेशन को भी आप यूज कर पाएंगे ऐसा करने के बाद से। तो यहाँ पे मैं वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को यहाँ पे आपको इंस्टॉल करके एक बार से दिखा देता हूँ। तो अब ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है, अब इसे हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद से इसे हम सेटअप कर लेते हैं, कर लेता हूँ और गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर दिया। मेरा ये जो वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन है ये चलने लगा, ठीक। अब मैं इसे यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ, सभी को क्लोज कर देता हूँ।
तो चलिए अब देखते हैं कि YouTube पे video upload karne ka sahi tarika kya hai, ठीक है। तो इधर हम लास्ट में आते हैं और इस पर हम डायरेक्ट क्लिक करते हैं और हम अपने वाई टी स्टूडियो में चले जाते हैं Chrome browser में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको video upload karne का दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला ये तो
यहाँ पे देखिए क्रिएट का ऑप्शन है, यहाँ से क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और यहाँ पे अपलोड वीडियो पे क्लिक करके आप वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। या तो फिर यहाँ पे देखिए एक एरो का आइकन है, यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करके भी आप वीडियो को डायरेक्ट यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। देखिए आपको सेलेक्ट फाइल का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको फाइल को सिलेक्ट करना है। उसके बाद से यहाँ पे अपना वीडियो फाइल को चूज कर लीजिएगा, फोर एरो वाला, इस वाले बॉक्स पे आप क्लिक करिएगा तो यहाँ इजीली आप अपने वीडियोज़ को चला करके देख सकते हैं एक्चुअली कि आपका वीडियो कौन वाला है, ठीक है। इस प्रकार से आप उसे चला करके भी देख सकते हैं और आपको पता चल जाए कि आपको ये वाला वीडियो को अपलोड करना है तो उस पर आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका जो वीडियो है अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और जब अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये वाला आपका वीडियो कितना परसेंट अपलोड हुआ, कब तक अपलोड होगा। तो उसके लिए यहाँ पे देखिए आपको कोना में ये चीज़ देखने को मिलेगा, नीचे यहाँ पे आइएगा तो देखिए यहाँ पे बता रहा है कि आपका वीडियोज़ कितना परसेंट अपलोड हो गया हो, हो रहा है। तो यहाँ पे अभी ज़ीरो परसेंट अपलोड हुआ है ये वाला वीडियो, ठीक है। तब तक ये video upload हो रहा है, उसके साथ साथ आपको अपने वीडियोज़ में tag, description, title and thumbnail को अपलोड कर देना है, ठीक है।
तो यहाँ पे मैं अपना वीडियोज़ का जो टाइटल है उसे डाल देता हूँ। अब गाइस यहाँ पे हमने टाइटल को, अपने वीडियोस को जो टाइटल है उसे रख दिया। अब अपने टाइटल को एक बार से फिर से आपको यहाँ पे क्या करना होगा कि सबको सेलेक्ट ऑल करके इसे कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। कॉपी करने के बाद से अपने टाइटल को यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालिएगा गाइस, ठीक है। ये बहुत इफ़ेक्ट करते हैं आपको वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचाने में, रीच एंड इंगेजमेंट बढ़ाने में, ठीक है। तो इसे आप अपने वीडियोस के जो भी टाइटल है उसे एक बार से कॉपी करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर डालिएगा। उसके बाद से अगर आपको पॉसिबल हो तो आपको क्या करना है कि ये जो टाइटल में आप जो भी चीज़ लिखे हैं उसके एक सेंटेंस को, जो एक वाक्य है ना, उसको यहाँ पे एक बार से कॉपी कर लीजिएगा। जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ कॉपी। यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे पटना का गांधी मैदान है ना, इसे मैं कॉपी कर लिया एक लाइन को, ठीक है, एक सेंटेंस को, इस एक वाक्य का मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया। उसके बाद शो मोर पे आपको जाना है। शो मोर पे जाने के बाद से यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद से यहाँ पे देखिए ये टैग्स का एक ऑप्शन आपको मिलेगा। टैग्स में जा कर के इसे आपको ज़रूर पेस्ट कर देना है, ठीक है, अपने टाइटल को, ठीक है। एक टाइटल को मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे मैं आता हूँ और दूसरे वाला जो लाइन से, मतलब कि जो दूसरे वाला वाक्य है, दूसरे सेंटेंस जो है, उस सेंटेंस को भी यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद से फिर से हम आएंगे वहाँ पे टैग्स वाले ऑप्शन में और फिर से यहाँ पे जूम करना और यहाँ पे उसे भी पेस्ट कर देना। फिर से यहाँ पे इस सेंटेंस को भी, इस वाक्य को भी लेते हैं हम, इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। मेरे बोलने का, मेरे कहने का ये मतलब है कि आपने अपने वीडियोज़ की जो टाइटल है, जो ने भी टाइटल लिखे हैं, उस टाइटल में कितने मैंने यहाँ पे कितने वाक्य रखे, कितने सेंटेंस रखे, मैंने तीन सेंटेंस, तीन वाक्य यहाँ पे मैंने रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों को एक एक करके आपको अपने वीडियोस की जो टैग है उस टैग में आपको ज़रूर डालना है, ठीक है। इससे क्या होगा था, आपका एसईओ जो है वो मजबूत होता है, वो लगभग 60% ऐसे ही चला जाता है, ठीक है। अगर आप अपने टाइटल को, वीडियोस के टाइटल को डिस्क्रिप्शन में और टेक्स्ट में डालते हैं तो आपका एसईओ 60% ऐसे ही कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ज़रूर करनी है, ठीक है। और यहाँ पे अपने टैग में और डिस्क्रिप्शन में और भी कुछ यहाँ पे डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फ़िलहाल मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे टैग्स लगा चुके हैं अपने वीडियो के अकॉर्डिंग, अपने चैनल के कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे अपना अनुसार और भी ज़्यादा यहाँ पे आपको जो भी टैग्स रखना चाहते हैं टैग्स को रख लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पे देखिए आपको एक एक चीज़ को यहाँ पे चेक करना है। चेक क्या करना है, अगर आपको अपनी वीडियोज़ को किसी प्लेलिस्ट में डालना है तो यहाँ पे देखिए सेलेक्ट पे प्लेलिस्ट का एक नीचे यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट का, तो यहाँ पे सेलेक्ट पे यहाँ पे एरो पे क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे इस वीडियो को मैं यहाँ पे डेली ब्लॉग वाला जो प्लेलिस्ट है मैं उसमें क्लिक करके इसे डन कर देता हूँ। और यहाँ पे no it's not made for kid वाला जो ऑप्शन है इस पर सेलेक्ट रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है, नीचे आना है और चीज़ यहाँ पे देखिए वीडियोज़ का लैंग्वेज यहाँ पे हिंदी रखा है मैंने। आप भी यहाँ पे अपना जो भी आप वीडियोज़ में जिस भी लैंग्वेज में बोला है उस लैंग्वेज को यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पे आपको एक और चीज़ का यहाँ पे ध्यान देना है कि यहाँ पे अपने वीडियोज़ की कैटेगरी को भी चूज कर लीजिएगा। यहाँ पे एक कैटेगरी का ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे लिखा है ना कैटेगरी, तो यहाँ पे कैटेगरी में यहाँ पे मैंने पीपल एज ब्लॉग का ऑप्शन को यहाँ पे चूज़ किया है। तो आप अपने हिसाब से अगर आपका वीडियो एजुकेशन वाला तो एजुकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा, कॉमेडी है तो कॉमेडी सेलेक्ट कर लीजिएगा, म्यूजिक है तो म्यूजिक सेलेक्ट कर लीजिएगा। मतलब आपका चैनल जिस प्रकार के है उस प्रकार की चीज़ को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, उस प्रकार के आपको कैटेगरी को चूज कर लेना है, ठीक है। एक बात और गाइस, अगर आप अपनी वीडियोज़ को सर्च लिस्ट में लाना चाहते हैं, ठीक है, कि आपका वीडियो सर्च करने पे आ जाए, तो आपका वीडियो को सर्च लिस्ट में लाने के लिए आपको YouTube एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जी हाँ, YouTube एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद से यहाँ पे सर्च पे जाइएगा। सर्च पे जाने के बाद से आपका वीडियो जिस भी टॉपिक पे है, जिस टॉपिक से रिलेटेड है, उस टॉपिक को यहाँ पे पहले सर्च करिएगा। जैसे कि मेरा वीडियो है पटना के गांधी मैदान में एक्सरसाइज किया है हम लोग, और पटना के रिलेटेड यहाँ पे पटना पे ब्लॉग वीडियो बनाया है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा पटना गांधी मैदान ब्लॉग। तो देख सकते हैं यहाँ पे पटना गांधी मैदान ब्लॉग आया हुआ है। इसे मुझे सेलेक्ट करके इसे मैं उसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद से फिर से मैं इधर पे आता हूँ और यहाँ पे इसके टैग में यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद फिर से यहाँ पे आते हैं और भी कोई कीवर्ड्स यहाँ पे हम सर्च करते हैं। देख सकते हैं गांधी मैदान लिखने से ही एक और सेंटेंस आ गया। तो इस गांधी मैदान को भी यहाँ पे हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद इधर पे आते हैं और यहाँ पे इसे भी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। फिर से आते हैं हम YouTube में और फिर से यहाँ पे गांधी मैदान ब्लॉग लिखते हैं, V V L O G blog, ठीक है, पटना गांधी मैदान ब्लॉग। इसे भी मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और फिर से यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, फिर से आता हूँ यहाँ पे। तो इस तरीके से आप भी अगर आपका वीडियोस जिस भी कैटेगरी से रिलेट रिलेटेड हो उस तरीके से यहाँ पे अपने को YouTube में सर्च करना है कीवर्ड्स को, और जो सबसे ऊपर आ जाए, जो सबसे टॉप में शो हो, उसे आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद से यहाँ पे इस पर सेलेक्ट करके इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करके आपको यहाँ पे टैग में इसे सभी को यहाँ पे पेस्ट करते जाना है और हो सके तो आपको उस चीज़ को यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी पेस्ट कर देना है। ठीक है गाइस, तो इससे करने से क्या होगा कि आपका वीडियो जो है सर्च लिस्ट में दिखाता है।
उसके बाद से यहाँ पे गाइस देख सकते हैं कि ये वीडियो है, ये अपलोड हो चुका है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट करना है, फिर से नेक्स्ट करना है, फिर से यहाँ पे चेकिंग कर रहा है। तो यहाँ पे देख लेना है थोड़ा वेट करके कि ये चेकिंग करके थोड़ा देर में बता देगा कि आपके अगर वीडियो पे कोई भी कॉपीराइट रहता है, कोई म्यूज़िक आप कॉपीराइट म्यूज़िक यूज़ किए होंगे तो यहाँ पे दिखा देगा। कॉपीराइट में लिखा रहा है कि नो इशू फाउंड, ठीक है। तो यहाँ पे इस वीडियो में किसी भी प्रकार के कॉपीराइट म्यूज़िक नहीं है, चाहे कुछ भी नहीं चीज़ है। उसके बाद से आपको नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करने के बाद से यहाँ पे अनलिस्टेड में इसे रहने देना, उसके बाद फिर से ऐसे सेव कर लेना है, ठीक है। सेव कर लीजिएगा उसको, उसके बाद से आप इजली इसे क्लोज कर दीजिएगा। तो अब आप अपने वीडियोस के जो थंबनेल है उसे अच्छा से बना लीजिएगा। अब थंबनेल किस प्रकार से बनाया जाता है उसके ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया हूँ और उस वीडियो का लिंक आपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा कि थंबनेल किस प्रकार से बनाया जाता है। तो आप अपना वीडियोज़ को थंबनेल बना लीजिएगा। उसके बाद अपना ये जो वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन है उसमें आ करके आप उस वीडियो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद से उसे एडिट पे क्लिक करिएगा, पेंसिल वाला आइकन पे। मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये वाला वीडियो है तो मैं इसे इसे पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे फिर से पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कस्टम थंबनेल पे क्लिक करके आप अपना थंबनेल को लगा लीजिएगा, जो भी थंबनेल लगाना चाहते हैं। उसके बाद से लगाने के बाद से आपको क्या करना है, इसे डन कर देना है, डन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑन लिस्टेड में है ना, तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे आपको पब्लिश का ऑप्शन मिलेगा, पब्लिश पे टिक लगा करके फिर आपको बैक आ जाना है और इसे सेव कर देना है। इसे सेव कर दीजिएगा तो आपका जो वीडियोज़ है वो पब्लिश हो जाएगा। तो ये था video upload karne ka sahi tarika। I hope आप लोगों को ये वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching guys, bye.